नमस्कार दोस्तों, मैं rvind और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल rvind SangaM। दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूब क्रिएटर हैं तब आप अपने यूट्यूब को क्रोम ब्राउज़र पर डेस्कटॉप साइट पर इनेबल करके ओपन जरूर से करते होंगे। जब आप क्रोम ब्राउज़र पर अपने चैनल को ओपन करते हैं तब आप यहां पर देखते हैं कि Verify It's You का कुछ इस प्रकार का मैसेज शो कर रहा है। तो दोस्तों, ऐसा मैसेज क्यों शो करता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। अगर ऐसा मैसेज आपके सामने आता है तो आप इसको किस प्रकार से हटाएंगे, किस प्रकार से कट करेंगे। शायद आप सभी कई बार प्रयास भी किए होंगे बट ये हटा नहीं होगा। तो आज मैं आपके लिए कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ, कंप्लीट ट्यूटोरियल लेकर आया हूँ जो कि आज इस वीडियो में आपको कवर करने वाला हूँ। दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करो या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें। आप पास में आ रहे बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑल नोटिफिकेशन पर जरूर से प्रेस करें ताकि फ्यूचर की आने वाली सारी इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये मैसेज आखिरकार किनके फ़ोन में आता है और क्यों आता है। तो इसके लिए मैं बता दूं कि ये उन्हीं लोगों के फ़ोन में आता है जैसा कि मेरे भी फ़ोन में आ रहा है। तो कई भाइयों के हमारे फ़ोन में इस प्रकार का मैसेज दिखता है क्योंकि वो कई चैनल को अपने मोबाइल में चलाते हैं। कहने का मतलब कई ईमेल आईडी, जीमेल आईडी को ओपन किए रहते हैं। तो ऐसा होता है कि यूट्यूब को ऐसा लगता है कि जिसका भी ये यूट्यूब चैनल है वो नहीं बल्कि कोई और फेक मैन इसको, इस चैनल को ओपन करने की कोशिश कर रहा है, इसलिए ऐसा प्रॉब्लम उसके सामने आता है। तो जो भी इसका ओनर रहेगा वही इस चैनल को ओपन कर पाएगा, अन्यथा कोई भी इसका ओपन नहीं कर पाएगा क्योंकि उसमें टू स्टेप वेरिफिकेशन और बहुत सारे सेटिंग्स किए रहते हैं लोग। दोस्तों, ये उन्हीं लोगों के मैसेज में, उन्हीं लोगों के फ़ोन में इस प्रकार का मैसेज आता है जो कई जीमेल आईडी, ईमेल आईडी को यूज करते हैं। तो मैं भी कई जीमेल ईमेल आईडी को यूज करता हूँ, इसलिए मेरे फ़ोन में ऐसा मैसेज दिख रहा है। तो इसका तो आंसर मैं बता दिया कि किन के फ़ोन में ऐसा दिखाई देता है और क्यों दिखाई देता है। तो इसका जो कंप्लीट ट्यूटोरियल है कैसे इसको हम हटाएंगे, तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, प्रोसीड वाले ऑप्शन पर आपको इस प्रकार से क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड डालना है। पासवर्ड डालने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट कर देते हैं तो आप यहाँ पर सकते हैं आपके सामने इंटर कोड का एक ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग्स दी गई हैं, कुछ स्टेप दिए गए हैं जो कि आपको फॉलो करना है और इंटर कोड यहाँ पर उस कोड को फिलअप करके नेक्स्ट कर देना है। तो यहाँ पर कौन सा कोड डालना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि आपको होम स्क्रीन पर दिखाया भी गया है, आप यहाँ पर देख भी सकते हैं कि आपको get your Oppo A fifty two, मेरा जो फ़ोन, अ, मॉडल है वो ए फिफ्टी टू है। उसमें आपको क्या करना है, ओपन दी सेटिंग ऐप, अपने सेटिंग को ओपन करना है और टाइप गूगल, गूगल के सेक्शन में जाना है। इस प्रकार के जो भी ऑप्शंस दिए गए हैं जो भी उसको हमें फॉलो करना है। तो चलिए मैं आपको कंप्लीट लाइव आपको करके दिखा देता हूं। तो आपको मैं यहां से कट कर देता हूं, उसके बाद मैं अपने सेटिंग को ओपन कर लेता हूं। सेटिंग को ओपन करने के बाद नीचे की तरफ में आ जाना, आपको यहाँ पर गूगल का एक ऑप्शन मिल जाता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैं गूगल वाले ऑप्शन पर इस प्रकार से क्लिक कर देता हूँ।
उसके बाद में आपको अपने चैनल को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो जो भी आपका चैनल हो उस ईमेल आईडी, उस जीमेल आईडी को आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद मैनेज योर गूगल अकाउंट वाले ऑप्शन पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर राइट साइड में आपको स्क्रॉल करना है और सेटिंग वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप सेटिंग वाले ऑप्शन पर आ, आ जाते हैं तो आपको नीचे की तरफ में आ जाना है और एक ऑप्शन मिल जाता है सिक्योरिटी कोड का। तो यहाँ पर आप देखते हैं सिक्योरिटी कोड का ऑप्शन मिल जाता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर जो भी फिंगर पैटर्न पासवर्ड होगा आपको उससे ओपन करना है। उसके बाद में योर सिक्योरिटी कोड्स, यहाँ पर आपका सिक्योरिटी कोड दिया गया है। अगर आपका चैनल जो भी है यहाँ से सिलेक्ट नहीं है तो आप यहाँ से भी इस प्रकार से चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर ऊपर दिए गए आइकन पर आप क्लिक करेंगे और अपने चैनल को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर जो कोड वन और कोड टू है तो आपको कोड वन को कहीं पर अपने कॉपी पेन से नोट कर लेना है और नोट कर लेने के बाद आपको यहाँ से कट कर देना है और अपने उसी जगह पर चले जाना है जो भी अभी आपने ओपन किया हुआ था। तो आपको सिंपली यहाँ पर अपने चैनल को ओपन करना है और ओपन करने के बाद आप जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं, जहाँ पर मुझसे इंटर कोड के लिए कहा जाता था, मैं उसी कोड को जो मैं आपको वन कोड वन दिखाया उसी कोड वन को आपको यहाँ पर टाइप करना है और टाइप करने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको नेक्स्ट कर देना है। तो जैसा कि देख सकते हैं मैं अपने यूट्यूब को क्रोम ब्राउजर में ओपन किया हूँ, अपना पासवर्ड डालकर नेक्स्ट कर देता हूँ। अब हमारे सामने इंटर कोड का ऑप्शन आ चुका है। मैं अपना कोड यहाँ पर फिलअप कर लेता हूँ, उसके बाद नेक्स्ट करके दिखा देता हूँ। जैसा कि देख सकते हैं, जैसे मैंने नेक्स्ट किया तो ये हमें यूट्यूब में ओपन किया और उसके बाद में हमारे सामने यहाँ पर दो ऑप्शन आ जाता है, क्रोम का और ब्राउजर का। तो मैं क्रोम वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ, फिर मुझे दोबारा से रिडायरेक्ट करेगा वो स्टूडियो में क्रोम ब्राउजर पर। तो आप देख सकते हैं मुझे यूट्यूब स्टूडियो में क्रोम ब्राउजर पर ओपन कर रहा है। यहाँ पर आपके सामने प्रोसेसिंग प्लीज वेट का एक ऑप्शन आ रहा है, तो आपको यहाँ पर कुछ टाइम वेट करना है और जैसे ही आप वेट करते हैं तो कुछ देर बाद आपका जो चैनल है यहाँ पर रिफ्रेश हो जाता है। कहने का मतलब आपका चैनल जो भी जब आप ओपन करते थे तो It's You का जो आप, आपके सामने ऑप्शन आ जाता आता था वो हट जाएगा और आपका चैनल पहले के जैसा चलने लगेगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आपने देखा, मैंने यहाँ पर कुछ देर के लिए वेट किया और उसके बाद हमारा चैनल जो है ओपन होकर पहले के जैसा चलने लगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और जो भी हमारे भाई काफ़ी ज़्यादा परेशान थे इस प्रॉब्लम से, वो अब अपने प्रॉब्लम को यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको तरीका बताया, जो भी आइडिया बताया, उस आइडिया के जरिए आप अपना जो भी प्रॉब्लम है इसको सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों आई होप कि वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।